Hello everyone, I am again in front of you with the detail of the one topic, what is that? That is the soil, soil क्या है वेटा? मिट्टी, जो कि आप पिछली वीडियो में आप समझ चुके हैं कि इंडिया में वेटा मेचरली 5 ताइप्स की जो पाई जाती है और उसमें क्लासिफिकेशन अगर करने की बात आ जाए तो सम्टाइम्स हमें कंफ्यूजन रहते हैं तो आज मैं आप के इसी कंफ्यूजन को दूर करने आई हूँ तो सबसे पहले हम सबसे मेजर बेसिस पर ऑनिवेसिफार ग्यालीयल पाई जाती है उसके बारे में बताने जारी हूँ हम्हो है जो मेजर ग्रेसिस पर पाए जाते हैं और क्रोप्स जो इसमें ग्रोव होती है बटा मेजरली वीट, शुगरकें, पैडी, एंड पल्सिज, एकसेक्टरा मतलब मेली तो सभी टाइप की क्रोप्स इसमें ग्रोव हो सकती है लेकिन फिलहार जो हम अपने इंडिया में देख पा ही है रीवर्स के साथ जो सेडिमेंट बहे कर आते हैं रोपस तूपती हैं उन सेडिमेंट के टूपने और उनके fine structure में convert होने की वज़े से बनती हैं और इसमें बहुत ज्यादा ही है कि काफी सरे में रस्पी पाए जाते हैं तो जिसकी वज़े से यह संडी टेक्च्च्च् सब्सक्राइब कर देखने को मिलता है इसके मेजर ली तू टाइप्स होते हैं जो कि आप नाइंथ क्लास में पढ़ भी चुके हैं खादर एंड बांगर खादर क्या होता है एक न्यू एलूविय सोयल के डिपोजिस होते जो फ्लड ब्लेड एरिया में पाए जाते हैं और बह जाला होने के वजए से इतना फर्टाइल नहीं होता और अब मैं नेक्स आपको बताने जा रही हूं ब्लैक सोयल ब्लैक सोयल महाराष्टा में मेजर ली पाए जाती है मध्यवर्देश में 36 गट के कुछ पोर्शन में और सोरास्टर मालवार एक्सेक्टर इन जगे पर हम ब है मेजर कंटेंड जो मिंडल का होता है वो नहीं पाया जाती है मेजर कॉस्टिन भी बनता है कई वर्वनमा का वो क्या है फोस्पेरिक ऐसी इसमें लेकिंग रहती है नेक्स जो है इसकी में इसमें उगने वाली क्रोप्स की बात परे तो कोटन शुगर गें ग्राउन नट यह ज्यादा बोय जाते हैं और यह लावा के जो है जमने से बनती है और प्ले होती है यह ज्यादा मोस्ट्र को रिटेन कर सकती है काफी लंबे टाइम तक मोस्ट्र रिटेन करने वाली सोल होती है और इसमें यह स्टिकी हो जाती है चिप-चिपी हो जाती है जब फर्स शार में अगर हम कल्टिवेट कर ले लेंड को तो चलता है अगर यूज हाई रेंफोल जब होती है तो उस टाइब कर इस टाइब की सोईल को कल्टिवेट करना मुश्किल हो जाता है तो अब आपने देखा ब्लैक सोईल की क्या-क्या खासियत है अब हम थार्ड जो करने जा रहे है अब इसकी बात आती है कि प्रोपरिस को कोंशी है इसके अंदर तो वह है यह सेंडी टेक्स्चर की सेंडी नेचर की जो है सोयर होती है और इसका क्रेक्टर जो है सैली होता है लैकिंग ओफ यूमस इसमें यूमस की कंटेंट बहुत कम होते है या बिल्कुल नहीं होते और मॉस्चर के मॉस्चर भी इसमें नहीं होता है और कमकर नोडियूल की होने सामें च्छतिसगड में इसन एं सद्रन पोर्शन ऑफ डेकन प्लैटू में जादा पाई जाती है और इसमें जो मिनर्स पाई जाते हैं वह हैं आयरन एंड पोटाशियम और क्रोप्स जो इसमें ग्रोव होती हैं को तोटन मेज ग्राउंड नट टेबैकू इस टाइब से ज्य रेड कलर बनता है और रेन फोल जब आती है तो यह इसका यह जो है यालो क disgन हो जाती है क्योंकि क्या हुने रगता हाइड्रेटिक些 में लग जाती है अब है last but not least, यानि importance इसकी भी कम नहीं है, यह है लेटराइट स्वेल, लेटराइट का लेटराइट जूर शब्द है, यह लेटर वर्ड से निकला है, जो कि एक लेटिन भाषा का एक शब्द है, एक वर्ड है, जिसका मीनिंग होता है ब्रीक, ब्रीक मतले समस्ते हैं न, यान लाग भुरे रंक्या मिट्टी होती है, जो कि करनाठका में सबसे ज़्यादा पाई जाती है, मेजर लीक, तमिलनाडू में, मध्यप्रदेश में और हिली एरिया जो और आसाम के अंदर ज्यादा डिपोर्चीट इसके देखने को मिलते हैं, इसमें जो कंटेंट होते हैं, इसमें पाई जाते हैं, आयरन, बोकसाइट, अलमोनियम, औक्साइड और जो क्रोप्स जिसमें ग्रोव होती हैं, आप सब को पता ही है, फेमस है यह स्पाईसीज के लिए टी, कोफी, कैश्यूनट, बनैना, यह इस थाइप की यह चीजे, क्रोप्स जो हैं ग्रोव यहां प होती है, तो उसकी वज़े से जो खोश्य के लिए हाऊती हैं, हमारी क्रॉस की वो फ्लो करके बहने रखती है, अएं सब्सक्राइप शोड़ हैं आगे बहह चले जाते हैं, जिसकी वजय से पी पीछी का पोर्शन, काफी जो है कमी आजाती है तो इंतेंस लिचिंग निस, ब होने की वजह से हम्मां भकुत कम होता है और ऒल्टि लाइजयर इस मीनियोर बनाखाटेक्भला इस प्रखार हम नहीं आधा कि हमारे देश के अंदर जाती मिंहींगी आज बता है आरईसे ही अगर हम बात करें एमेरिका की यूरोप की तो वहां तो साइंटिस्ट जो है बहुत ज्यादा अलग लग ज टाइब की संहर्ट को डूट चुकthsै जो हें। अमेरिका कि में और most Tan Tैंण जो है वह वहूर्ट में अलग लग टाइब की मिंटी की कोशझकी है गया है नोट बुक दो टाइप की होनी चाहिए आई थिंक तो एक रिजिस्टर बना सकते हैं जिसके अंदर हम अपने इंपोर्टेंट फैक्ट्स और नोट्स को लिखें जो कि आप अपने भर पर भी लग सकते हैं ताकि एक्जान टाइम में आपकी हेल्प हो सके और सेकिंड इस रिजिस्टर जो है आप सभी सब्जेक्ट का जो ऐसे के फोर सब्जेक्ट है उसका बना सकते हैं उसमें आप सिर्फ एंसी आटी कोश्टन आंसर को राइड डाउन कर सकते हैं और